नमस्कार, पंजाब केसरी देख रहे हैं आप और मैं हूं जयपाल। हरियाणा भाजपा द्वारा जो है नए जिलाध्यक्ष जो बनाए गए हैं, उसी कड़ी में बता दें Kaithal के जो जिलाध्यक्ष Ashok Gurjar को दोबारा से Kaithal की कमान संभाली है। हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए। सर, स्वागत है पंजाब केसरी में।
जी, पंजाब केसरी का भारतीय जनता पार्टी के जिला कार्यालय कपिल कमल में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन।
तो अशोक जी, नई कमान आपको संभाली है, नई जिम्मेवारी दोबारा से, क्योंकि पहले से भी आप जिलाध्यक्ष थे, क्या कुछ आपकी नई जो योजनाएं तैयार की है, क्योंकि आगामी लोकसभा विधानसभा चुनाव आने वाला है, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हमेशा चुनावी मोड में रहता है, एक्टिव मोड में रहता है और जिस प्रकार से 2024 के अंदर लोकसभा और विधानसभा के चुनाव इसी वर्ष होने जा रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी जिला Kaithal की टीम बड़ी मजबूती के साथ चुनाव के लिए तैयार है और जैसे ही चुनाव डिक्लेयर होंगे तो भारतीय जनता पार्टी की टीम एक मुश्त होकर के भारतीय जनता पार्टी का समर्पित कार्यकर्ता आम जनमानस के बीच में जाकर के, जनता के बीच में जाकर के और जनता के आशीर्वाद से फिर से इस देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार केंद्र में बनाने का काम करेगा और हमारी 10 की 10 लोकसभा सीटें हरियाणा के अंदर कमल खिला करके उनको लोकसभा में भेजने का काम भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता करेगा।
जी अशोक जी, जिलाध्यक्ष आप बन गए हैं, प्रदेश कार्यकारिणी में चेंज किया गया है नायब सिंह सैनी द्वारा, तो बतौर जिलाध्यक्ष क्या जो है जिले की बॉडी जो है, जनरल बॉडी जो भाजपा की है, उसमें भी जो बदलाव किया जा रहा है जल्दी?
देखिए, हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय श्री नायब सिंह सैनी जी, हमारे संगठन महामंत्री जी, जो भी हमारा प्रदेश नेतृत्व जो भी हमें दिशा निर्देश देगा उसके अनुरूप फिर आगे हम उसके अंदर जो भी हमें आदेश मिलेंगे उसके अनुरूप कार्य करेंगे। जो भी आ, आ, हमारा प्रदेश नेतृत्व हमें जानकारी देगा, हमें निर्देश देगा, आदेश करेगा, उसके हिसाब से फिर उस पर अमल किया जाएगा।
तो सर, नई तैयारियों को लेकर क्या कुछ कार्यकर्ताओं में कितना जोश है, क्योंकि पहले भी जो है पूरे जिले की कमान आपके आप ही संभाल रहे थे, तो दोबारा से किस तरह का उत्साह जो कार्यकर्ताओं में है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि लगातार जो आपके पास जो है गुलदस्ते तमाम तरह के जो लेकर आ रहे हैं कार्यकर्ता, कैसे देखते हैं?
देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को मैं हृदय से उनका आभार व्यक्त करता हूं, उनका धन्यवाद करता हूं, ऐसे देवतुल्य कार्यकर्ताओं का जिनकी बदौलत पूरी भारतीय जनता पार्टी की टीम बड़ी मजबूती के साथ इस ज़िले के अंदर लगी हुई है और इसका जितना भी श्रेय है वो भारतीय जनता पार्टी जिला Kaithal की टीम को जाता है। और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जिस प्रकार से पूरी टीम वर्क के रूप में काम करते हैं, बड़ी मजबूती के साथ काम करते हैं, एकजुटता के साथ काम करते हैं, तो मैं हृदय की गहराइयों से उन देवतुल्य कार्यकर्ताओं का आभार भी व्यक्त करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं, उनका स्वागत करता हूं कि जिनके बलबूते पर आज जिला Kaithal संगठनात्मक दृष्टि से मजबूती के साथ बड़े तीव्र गति के साथ आगे बढ़ रहा है। तो ये सभी हमारे Kaithal जिला के देवतुल्य कार्यकर्ताओं का ही एक मजबूती के साथ काम करना, एक एकजुटता के साथ काम करना, तो ये सब उन्हीं के प्रयासों से है और उनके अथक मेहनत का ये परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी जिला Kaithal के अंदर बड़ी मजबूती के साथ काम कर रही है। और मैं आपको इन्हीं मजबूत कार्यकर्ताओं के दम पर, इन्हीं देवतुल्य कार्यकर्ताओं की मेहनत के दम पर और जनता के आशीर्वाद से फिर से इस देश के अंदर भी और इस प्रदेश के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।
Kaithal में सर भाजपा का जो है कुनबा बढ़े, उसके लिए क्या कुछ प्लान तैयार किया है, क्या कुछ कदम उठाए गए?
देखिए, मैंने आपको ध्यान में होगा कि शायद एक दो माह पूर्व मैंने आप सब साथियों को, प्रेस के सा, साथियों को जानकारी भी दी थी कि हमारी इस Kaithal विधानसभा के अंदर, हमारे इस Kaithal जिला के अंदर जो हमारी चारों विधानसभाएं हैं, इन चारों विधानसभाओं के अंदर बहुत से ऐसे नेता, बहुत से ऐसे कार्यकर्ता, बहुत से ऐसे की वोटर्स संपर्क में हैं। वो मुझसे व्यक्तिगत रूप से भी मिले हैं, मैं भी उनसे मिला हूं। और जब समय जिस प्रकार से हमें आदेश निर्देश होंगे और वो भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करना चाहते हैं, आपने पीछे भी देखा होगा कि दो मजबूत व्यक्ति, चाहे हम पुंडरी विधानसभा के अंदर जांबा गांव के सरपंच की बात करें, जिन्होंने माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी का हजारों की संख्या के अंदर कार्यक्रम किया है, और चाहे मैं पुंडरी के हमारे नगर पालिका के हमारे चेयरपर्सन जो रही हैं, उन्होंने जो भारतीय जनता पार्टी में अपनी आस्था व्यक्त की है, तो आप आने वाले दिनों में देखोगे कि बहुत बड़े-बड़े नेता, दिग्गज नेता, बड़े-बड़े चेहरे भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करेंगे।
हरियाणा के प्रदेशाध्यक्ष सांसद जो हमारे क्या कुरुक्षेत्र लोकसभा से हैं, उनके नेतृत्व में टीम में आप काम कर रहे हो, कैसा लग रहा है?
देखिए, बिल्कुल हमारे बहुत ही ऊर्जावान प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय नायब सिंह सैनी जी, ये हम सब के लिए बड़ी खुशी की बात है कि वो हमारे सांसद भी हैं और सांसद होने के नाते उनका Kaithal जिला के कार्यकर्ताओं के साथ एक विशेष लगाव है। और आपने देखा भी होगा कि उनके सांसद रहते रहते वो हफ्ते के अंदर दो बार उनका Kaithal जिले के अंदर आना होता था।
और उनका Kaithal जिले के अंदर आना होता था और वो कार्यकर्ताओं से रूबरू होते थे और यहीं पर इसी जिला के कार्यालय के अंदर आकर के कार्यकर्ताओं की और आम जन की समस्याओं को सुनना और अधिकारियों को फ़ोन करके उनका निवारण करने का काम भी वो समय समय पर करते रहे हैं। लेकिन अब उनको प्रदेश की जिम्मेवारी मिली है। हमारे इस प्रदेश के अंदर 22 ज़िले हैं, तो निश्चित तौर पर समय की तो कमी यहाँ पर ज़रूर रहेगी उनका यहाँ आने के, उनके कार्यक्रमों की, क्योंकि बहुत बड़ा एक हरियाणा है, उसके अंदर पूरे हरियाणा की बागडोर, पूरे प्रदेश की बागडोर उनको मिली है। लेकिन फिर भी वो जैसे ही उनको समय मिलता है तो वो हरियाणा के सभी कार्यक्रमों में समय निकाल करके हमारे इस Kaithal जिले के अंदर आते हैं। अभी आपने देखा होगा कि अभी उनको प्रदेश अध्यक्ष बने हुए दो माह के करीब उनका समय हुआ है, लेकिन वो फिर भी पाँच से छः बार हमारे इस Kaithal जिले के अंदर आ चुके हैं। तो निश्चित तौर पर सभी कार्यकर्ताओं को जिले के अंदर माननीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय नायब सिंह सैनी जी का यहाँ जब कार्यक्रम होता है, जब वो इस कार्यक्रमों में आते हैं या उनसे जब मिलते हैं, तो एक ऊर्जा कार्यकर्ताओं को मिलती है, एक हौसला उनको मिलता है, एक ताकत उनको मिलती है। तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के Kaithal जिला के देवतुल्य कार्यकर्ता बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी शिद्दत के साथ, बड़ी लगन के साथ जनता के बीच में जाकर के जनता के आशीर्वाद से पुनः तीसरी बार केंद्र व प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए दिन रात प्रयासरत हैं और तीसरी बार सरकार बनाने का काम जनता के आशीर्वाद से करेंगे।
अशोक जी, लास्ट मेरा सवाल है, सीएम की गुड बुक में माने जाने वाले जिला अध्यक्षों में से जो नाम है, एक Ashok Gurjar का भी नाम है, तो हरियाणा में जो है आगामी विधानसभा या लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो कलम कमल जो है वो खिलेगा, उसको लेकर क्या कुछ मनोहर लाल जी की तैयारियां हैं, क्योंकि अभी कुछ ही दिन पहले जो आपकी मीटिंग भी हुई थी और अभी सीएम साहब से मिले थे, क्या कुछ तैयारियां चल रही हैं प्रदेश में?
देखिए, इस प्रदेश के कर्मशील कर्मयोगी मुख्यमंत्री आदरणीय श्री मनोहर लाल जी पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर आज उनको एक विकास पुरुष की उनको संज्ञा दी गई है और वो मंच के माध्यम से, रैलियों के माध्यम से, जनसभा के माध्यम से वो खुल कर के मंच पर एक बात जरूर बोलते हैं कि हरियाणा एक, हरियाणवी एक, और हरियाणा प्रदेश के चहुमुखी विकास के लिए हरियाणा सरकार पर, हरियाणा सरकार में पैसे के बलबूते पर आज कहीं पर भी ना नौकरी मिलती है, ना किसी की सिफारिश चलती है। अगर नौकरी मिलती है तो बिना पर्ची खर्ची के योग्यता के आधार पर नौकरी मिलती है। वो बड़ी बेबाकी से बोलते हैं और उन्होंने इस बात को साबित भी किया है। और दूसरी बात, हरियाणा के विकास के लिए हरियाणा सरकार का खजाना हमेशा तैयार है, तत्पर है और माननीय मुख्यमंत्री जी जहां कहीं भी जाते हैं करोड़ों रुपए की सौगात दे करके आते हैं। और अगर मैं अपने इस Kaithal जिले की बात करूं तो यहाँ पर कितने उद्घाटन, कितने इनोग्रेशन, कितने शिलान्यास माननीय मुख्यमंत्री जी ने करोड़ों रुपए की सौगात इस Kaithal जिले को दी है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी का एक सीधा सा विजन है कि अंत में बैठे हुए हर उस व्यक्ति का उदय जो किसी भी लाभ कि लाभ उसको नहीं मिल पाया, अगर वो शोषित है, अगर वो पीड़ित है, अगर वो वंचित है, सबसे पहले ऐसे परिवार को आगे ला करके उसको आर्थिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से उसको मजबूत करना, स्वावलंबन, उसको स्वावलंबी बनाना, ये माननीय मुख्यमंत्री जी की दूरदर्शी सोच है। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये साबित कर दिया कि हरियाणा का लाल केवल और केवल मनोहर लाल, और वो इसीलिए कि उन्होंने योग्यता के आधार पर नौकरियां दी, बिना पर्ची खर्ची के उन्होंने नौकरियां दी हैं, बिना सिफारिश के उन्होंने नौकरियां दी हैं। आज युवाओं के अंदर एक उत्साह है, एक हौसला है कि अगर हरियाणा के अंदर कोई भी ऐसा परिवार है जिसका बच्चा मेहनती है, काबिल है, योग्य है, उसको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, उसको योग्यता के आधार पर नौकरी देने का काम मनोहर सरकार कर रही है।
चलो पुनः अध्यक्ष जी हमारी तरफ से भी आपको जो दोबारा कमान संभाली, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।
तो ये थे भाजपा जिलाध्यक्ष Ashok Gurjar, जिनको जो है दोबारा से भारतीय जनता पार्टी Kaithal के जो जिलाध्यक्ष की कमान जो उन्होंने संभाली है। और इनका कहना है कि लगातार जो है भाजपा का कुनबा 2024 में भी लगातार बढ़ता रहेगा और कई बड़े चेहरों को जल्द ही जो है भाजपा में शामिल भी करवाने वाले हैं। इसको लेकर जो सरकार की योजनाएं हैं तमाम घर घर पहुंचा रहे हैं और निश्चित रूप से जो है आगामी विधानसभा और लोकसभा चुनाव में भाजपा की सरकार बननी तय है। Kaithal से पंजाब केसरी के लिए जयपाल रसूलपुर।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।